हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी काले चने और आलू का सब्जी, जिसका स्वाद बहुत ही अच्छा होता है। हम आज इसको प्रेशर कुकर में बना के दिखाएंगे। बहुत ही कम समय में बन के रेडी होता है और इसका स्वाद तो बेहतरीन होता है। बड़े से लेकर बच्चे तक भी इसके दीवाने हो जाएंगे, इतना टेस्टी बन के रेडी होता है। तो चलिए हम इसको बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर मसाला रेडी करेंगे। मसाले में हमने एक चम्मच जीरा, दो चम्मच धनिया और फिर आधा चम्मच हमने काली मिर्च ले लिया और साथ ही यहाँ पे हमने पाँच से छः सूखी लाल मिर्च ले लिया है। इन सारे मसालों को ना हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, एकदम मीडियम फ्लेम पे हम इसको पका लेंगे। इस एक इस तरीके से मसाला पका लेने से ना सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। अब हम इसको ग्राइंडर जार में डाल देंगे। इसी ग्राइंडर जार में हमने एक काली इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची और साथ ही यहाँ पे हमने दो लौंग डाला है। फिर यहाँ पे हम डाल देंगे एक चम्मच हल्दी और इन सारे मसालों को ना हम एक महीन सा पेस्ट बना लेंगे। अब चलिए हम देख लेते हैं। यहाँ पे हमने ना आलू और चने को अच्छे से साफ़ करके ले लिया। इस चने को हमने ना रात भर पानी में भिगो के रखा था। साथ ही यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज का प्याज को भी कट कर लिया है। अब प्रेशर कुकर में हम डाल देंगे तीन बड़े चम्मच तेल। यहाँ पे हमने ना सरसों तेल का यूज किया है और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब उसमें हम डाल देंगे तीन तेज़पत्ता, तीन से चार हरी मिर्च और इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे प्याज को ऐड कर देंगे। प्याज को भी ना हमको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है, इससे ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमारा प्याज भी बहुत ही अच्छे से भून गया है। अब इसमें हम डाल देंगे वन चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे हमने ना पाँच से छः लहसुन और दो इंच अदरक को ना कूट लिया है, उसका ऐड कर दिया है। आपके पास पेस्ट है तो उसका भी यूज कर सकते हैं। इसको भी हमने लगभग एक मिनट तक भून लिया ताकि इसका स्मेल ख़त्म हो जाए। उसके बाद हमने यहाँ पे आलू और चने को ऐड कर दिया है। इसको अब अच्छे से मिक्स कर देते हैं और उसको ढक के लगभग पाँच मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पर पकाएंगे। देखिए लगभग पाँच मिनट हो गया है और इसको हम एक बार मिक्स कर लेते हैं। ये अच्छे से भून गया है। मिक्स करने के बाद हमें क्या करेंगे ना, इसमें से थोड़े से चने को निकाल लेंगे। इसका यूज हम बाद में करेंगे। इस सब्ज़ी का ना फ्रेंड्स ये सीक्रेट तरीका है, इसी से ना सब्ज़ी बेहतरीन बनता है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पे हमने लगभग डेढ़ चम्मच नमक डाल दिया है और सारे सब्ज़ी के साथ ना हम नमक को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसको ना दो से तीन मिनट के लिए और हम पका लेंगे। लगभग फुल फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स दो मिनट हो गया है और सब्ज़ी भी एकदम अच्छे से पक के रेडी हो गया है। चलिए इसको एक बार हम मिक्स कर देते हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे मसाले, जिसको हमने ना पीस के यहाँ पे रखा है। साथ ही यहाँ पे ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पानी डाल के इसमें ऐड कर देंगे ताकि मसाले अच्छे से भुन जाए। और यहाँ पे हमने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का यूज किया है, इससे ना इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है।
इसको एक बार हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसको हम ढक के ना मीडियम फ्लेम पे हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए यहाँ पे पाँच मिनट लगभग हो गया है और मसाले सब्जी के साथ अच्छे से पक गया है। इसको हम कर देते हैं मिक्स। अब इसमें हमने जो चने को निकाल के रखा था ना, देखिए इसको हमने ना ऐसे पेस्ट बना लिया है। ये एकदम महीन सा पेस्ट हमने इसको नहीं बनाया, थोड़ा सा दरदरा है, इसको हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। और यहाँ पे हम अपने गैस के फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और इसको अच्छे से हम सब्जी के साथ मिक्स करेंगे। साथ ही यहाँ पे ना हम फ्रेंड्स तीन से चार चम्मच पानी ऐड कर दिए हैं ताकि ना ये अच्छे से भुन जाए, ये चिपके नहीं तले में। इसको भी अच्छे से हम एक बार मिक्स कर देते हैं और इसको ढक के हम लगभग दो से तीन मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर पका लेंगे ताकि ये इसका जो कच्चापन का टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाए। तो देखिए यहाँ पे तीन मिनट के बाद हम आपको दिखा रहे हैं सब्जी बहुत ही अच्छे से भून के रेडी हो गया है। अब चलिए हम इसमें ऐड कर देंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो यहाँ पे लगभग हमने एक कप पानी यूज किया है। आप जितना चाहते हैं ग्रेवी के लिए पानी डालना ना उतना पानी ऐड कर सकते हैं। और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर इसका ढक्कन को बंद करके ना तीन से चार सीटी आने तक हम इसको पका लेंगे। तीन सीटी आने के बाद यहाँ पे ना हम अब कुकर के ढक्कन को ओपन करेंगे। पूरी तरीक़ा से अब गैस रिलीज हो गया तब हम इसको खोलेंगे। यहाँ पे देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया हुआ है, साथ ही इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आया हुआ था। यहाँ पे थोड़ा सा इसका ग्रेवी पतला है, लेकिन ठंडा हो जाने के बाद ये पूरी तरीके से थिक हो जाएगा। इस तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye friends.